Hello friend, welcome to glamorous beauty gate. आज हम face pack लगाते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, इसके बारे में बात करते हैं। face pack चेहरे को चमकदार बनाने के साथ ही इसे लंबे समय तक जमा बनाए रखने में भी मदद करता है, इसलिए इसे सही तरीके से लगाने के तरीके जानना ज़रूरी है। चेहरे को साफ़ और चमकदार बनाए रखने के लिए हम अक्सर ही face pack लगाते हैं। face pack चेहरे की त्वचा को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है, लेकिन face pack लगाते समय कई बातों को ध्यान में रखना बेहद आवश्यक होता है ताकि त्वचा को इससे कोई नुकसान ना हो। face pack लगाते समय हम बहुत छोटी छोटी गलतियाँ कर देते हैं, जिससे कभी-कभी त्वचा को कुछ नुकसान पहुँच सकते हैं। जैसे face pack को बिल्कुल सूख जाने के बाद हटाना, ऐसा करने से बचें, इससे त्वचा रूखी हो जाती है और उसमें झुर्रियाँ जल्दी आती है। face pack जैसे ही हल्का सूखने लगे उसी वक्त चेहरे को गुनगुने पानी या फिर ताज़े पानी से धो लें। साथ ही face pack हमेशा नहाने के बाद लगाएँ। अधिकतर लोग नहाने से पहले ही face pack लगाते हैं, लेकिन ऐसा करने से बचें। नहाने से पहले face pack lagane se चेहरे की नमी कम होने लगती है, जबकि नहाने के बाद त्वचा के पोर्स खुल जाते हैं और face pack चेहरे के अंदर तक पहुंचकर इसकी रौनक बढ़ाने का काम करता है। face pack को सीधे ब्रश से लगाने की बजाय इसे मसाज करते हुए लगाएँ। ऐसा करने से face pack चेहरे की अंदरूनी सतह तक पहुंचकर काम करता है। 10 मिनट की मसाज देते हुए पैक को 15 मिनट के लिए चेहरे पर लगा छोड़ दें। इसके बाद सादे पानी से चेहरा साफ कर लें। face pack लगाने के बाद साफ चेहरे पर टोनर या गुलाब जल कॉटन से अच्छी तरह लगाएँ, इससे त्वचा में ग्लो आएगा। face pack लगाने के बाद आंखें बंद करके थोड़ी देर रिलैक्स होकर बैठें। ऐसा करने से चेहरे की त्वचा को आराम पहुंचता है। face pack लगाने के बाद बातचीत करने से बचें, क्योंकि इस तरह चेहरा सिकुड़ता है और यह सिकुड़न आपके चेहरे की त्वचा को ढीला कर देती है। और चेहरे पर face pack हफ्ते में केवल दो दिन ही लगाना चाहिए। इसमें प्रयोग की जाने वाली सामग्री स्किन के लिए बिल्कुल भी कठोर ना हो। face pack का खास मकसद बंद पोर्स को खोलना और गंदगी साफ करना है, न कि चेहरे का प्राकृतिक तेल सोख लेना। यदि आपकी स्किन संवेदनशील है तो मास्क को 10 से 15 मिनट तक रखें और यदि आपकी स्किन नॉर्मल है तो 20 से 30 मिनट तक मास्क को रखा जा सकता है। और मास्क से पहले स्टीमिंग करना ज़रूरी है। यदि आपकी स्किन ऑयली है तो फेस को स्टीम दें और यदि आपकी स्किन अत्यधिक रूखी रहती है तो स्टीम ना लें। स्टीम लेने से चेहरे के पोर्स खुल जाते हैं और गंदगी बाहर निकल जाती है, जिससे बाद में face pack lagane se चेहरे पर ग्लो आता है।
साथ ही face pack का एक ही कोट काफ़ी रहता है। इस पर बार बार कोट लगाने से कोई फ़ायदा नहीं होता। यदि आपका पैक काफ़ी गीला है और चेहरे पर लगाने से बह रहा है तो उसमें थोड़ा सा बेसन या चंदन पाउडर मिक्स कर लें। और गर्म पानी चेहरे को ड्राई कर देता है, वहीं ज़्यादा ठंडा पानी चेहरे के पोर्स को बंद कर देगा। आप कम ठंडे और सादे पानी का प्रयोग चेहरे को धोने के लिए कर सकती हैं। इसके साथ ही मास्क को कभी भी पूरा सूखने न दें। यदि आपका मास्क गलती से काफ़ी सूख गया है तो उसे चेहरे से हटाने के लिए सबसे पहले उस पर पानी के छींटे मारें, फिर उसे छुड़ाएँ। मास्क को साफ़ करने के बाद चेहरे को तौलिए से आराम से पोंछें और मॉइस्चराइज़र लगाएँ। हर कोई अपनी त्वचा को सुंदर बनाने के लिए कई तरह के मार्केट से मिलने वाले या फिर कुछ घरेलू फेस मास्क और face pack का इस्तेमाल करता है, लेकिन मास्क का सही असर पाने के लिए इसे सही तरीके से लगाना बहुत ज़रूरी है। कुछ सावधानियाँ ज़रूर बरतनी चाहिए। अगर आप घर में बना फेस मास्क यूज़ कर रहे हैं तो हर बार ताज़े पानी का इस्तेमाल करें। यदि आप बाज़ार से ख़रीदा उत्पाद प्रयोग कर रहे हैं तो अपने फेस मास्क लगाने वाला ब्रश, रुई के फोहे और मुँह पोंछने का कपड़ा साथ रखें और स्वस्थ रखें, स्वच्छ रखें। इसके साथ ही मास्क लगाने से पहले चेहरे को अच्छी तरह से धोकर साफ़ कर लें। इसके बाद अपनी त्वचा को स्क्रब की मदद से साफ़ करें। इससे त्वचा की मृत कोशिकाएँ हट जाती हैं और मास्क अच्छी तरह से अवशोषित होता है। अपने चेहरे को दो मिनट के लिए भाप दें, जिससे रोम छिद्र खुल जाएँगे। भाप देने के लिए साफ़ सुथरे कपड़े को हल्के गर्म पानी में भिगोकर चेहरे को तब तक ढक लें जब तक ठंडा न हो जाए। अब ब्रश की मदद से फेस मास्क को चेहरे पर लगाएँ। यदि आपके पास ब्रश न हो तो मास्क को हाथों से लगाने से पूर्व उन्हें अच्छी तरह से धोकर सुखा लें। मास्क लगाने के बाद खीरे या आलू के टुकड़ों को आँखों पर रखें ताकि उनको शांति मिल सके। मास्क सूखने के बाद इसको गीले कपड़े अथवा रुई के फाहों से पोंछ दें। अगर आपने मिट्टी से बना मास्क लगाया है तो सूखने के बाद ताज़े पानी से के इस्तेमाल से इसे साफ़ करें। इसके बाद टोनर और मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल करें। मिट्टी के मास्क को चेहरे पर पूरी तरह से न सूखने दें, क्योंकि ऐसे में चेहरे पर झुर्रियाँ और पतली रेखाएँ पड़ सकती हैं और मिट्टी सूख जाने के कारण त्वचा में से नमी चली जाती है। face pack आमतौर पर एक तरीके का मास्क होता है जो लगाने के बाद त्वचा से चिपक जाता है। face pack की परत पतली होती है जो आराम से लग भी जाती है और लगाने के बाद जल्दी से सूख भी जाती है। face pack में मौजूद घटक त्वचा की गहराई तक जाते हैं और त्वचा को निखारते भी हैं। face pack लगाने से त्वचा की अशुद्धियाँ साफ होती हैं, साथ ही त्वचा टोन व निखरी हुई लगने लगती है।
त्वचा के अनुसार face pack का चयन करें। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि सभी तरह की त्वचा के लिए एक ही face pack फ़ायदेमंद हो। आप face pack के चयन के लिए एक्सपर्ट की मदद ले सकते हैं। अगर आप बाज़ार से face pack खरीद रहे हैं तो अपनी त्वचा के प्रकार के अनुसार और उपयोग करने तक की तिथि के अनुसार उसे खरीदें। अगर आपकी त्वचा संवेदनशील है तो लगाने से पहले हमेशा पैच टेस्ट ज़रूर करें। हमेशा face pack चेहरे को साफ़ करने के बाद ही लगाएँ। त्वचा की गंदगी और अशुद्धियों को साफ़ करने के लिए अच्छे क्लींजर का ही इस्तेमाल करें। face pack लगाने के बाद आँखों को आराम देने के लिए दोनों आँखों पर खीरा लगाएँ या फिर गुलाब जल में भीगी हुई रुई को भी आँखों पर रख सकते हैं। बेहतरीन परिणाम देने के लिए आप face pack से पहले भाप ले सकते हैं। भाप लेने से आपकी त्वचा के छिद्र खुलेंगे और face pack आपकी स्किन में गहराई तक जाएगा। और अगर आप घर का face pack और फ्रिज में रखा face pack इस्तेमाल कर रहे हैं तो पहले सुनिश्चित कर लें कि face pack की ठंडक थोड़ी कम हो गई हो। यह उन लोगों के लिए खासकर है जिन्हें साइनस की समस्या है। अगर आपको लगता है कि आपका face pack बहुत पतला है और चेहरे पर नहीं रुक रहा है तो आप बेसन पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं या मुल्तानी मिट्टी और चंदन पाउडर मिला सकते हैं। face pack लगाने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। ये त्वचा को पोषित करता है। फ्रूट face pack त्वचा को आवश्यक पोषक तत्व देते हैं और face pack में मौजूद जड़ी बूटियों, बूटियाँ मुहासे, दाग और निशान को कम करने में मदद करती हैं। face pack जो मुहासों और ब्लैक हेड्स के लिए बने होते हैं, आमतौर पर सीबम को नियंत्रित करते हैं। और face pack आमतौर पर त्वचा की मृत कोशिकाओं को भी साफ़ करता है। face pack त्वचा को ठंडक पहुंचाते हैं। साथ ही रोज़ाना face pack लगाने से त्वचा गोरी होती है। प्राकृतिक face pack से त्वचा जवान और स्वस्थ लगने लगती है। face pack लगाने से झुर्रियाँ, फाइन लाइन कम होती हैं और त्वचा में भी कसाव आता है। तो फ्रेंड, इस तरह से आप face pack का इस्तेमाल करते समय और लगाते समय सावधानियाँ ज़रूर बरतें ताकि स्किन को हमेशा फ़ायदा ही मिले और नुकसानों से बची रहे। और प्लीज़ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके।